Hello friends, welcome to my channel Study with Shivendra. देखिए, आज की जो वैकेंसी है वो LEGALONUS की तरफ से आप लोगों के लिए निकाली गई है। इसमें दो प्रकार की वैकेंसियां निकाली गई हैं। कौन कौन सी वैकेंसियां हैं? पहली वैकेंसी आपकी है एडिटर की वैकेंसी है और दूसरी जो वैकेंसी है वो चीफ एडिटर की वैकेंसी है। दो प्रकार की वैकेंसी है। एडिटर की जो वैकेंसी है इसमें पाँच पोस्ट निकाले गए हैं, जबकि चीफ एडिटर के लिए यहाँ पर दो पोस्ट निकाले गए हैं। टोटल बात करें तो सात पोस्ट आप लोगों के लिए निकाले गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसमें योग्यता क्या मांगी गई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात की जाए तो इसमें यह कहा गया है कि फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट होंगे, जो लॉ वाले हैं, फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं इस वैकेंसी के लिए। साथ ही साथ यह कहा गया है कि रजिस्टर्ड एडवोकेट हों या प्रैक्टिशनर एडवोकेट हैं, वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि जो प्रायोरिटी दी जाएगी वो रजिस्टर्ड एडवोकेट या प्रैक्टिशनर एडवोकेट को दी जाएगी। ठीक है, जैसे एलएलबी थर्ड ईयर का कोई स्टूडेंट है और दूसरे पे आपका प्रैक्टिशनर एडवोकेट है या रजिस्टर्ड एडवोकेट है, तो उनको प्रायोरिटी दी जाएगी, न कि एलएलबी लास्ट ईयर के स्टूडेंट को। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इस वैकेंसी में आपको जो अपना रिज्यूमे है वो कहाँ पे सेंड करना होगा, इनकी जो ईमेल आईडी है वहाँ पर सेंड करना होगा। ईमेल आईडी है legalonus at the rate of Gmail dot com. यहाँ पर आपको अपना जो सीवी है या हम कहें रिज्यूमे है वो अपना सेंड करना होगा। ध्यान रखिएगा, जब भी आप सेंड करेंगे तो उसमें ये मेंशन करेंगे कि आप किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, एडिटर के लिए या चीफ एडिटर के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, किस पोस्ट के लिए करना चाहते हैं, वहाँ पे आपको मेंशन करना होगा। देखिए, एप्लीकेशन डेडलाइन की बात की जाए तो यहाँ पर अप्लाई करने के लिए कोई लास्ट डेट नहीं बताई गई है, आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप जब मेरी वीडियो देख रहे हैं तो कोशिश करिएगा जल्द से जल्द आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर दें। तो इस तरह ये छोटी सी जानकारी आपको इस वैकेंसी के बारे में मैंने आपको बताया। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ यदि आप किसी भी स्टेट जुडिशरी की प्रिपरेशन कर रहे हैं और क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मुझे बताए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। और ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है Shivendra लॉ स्टडी के नाम से, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.